नमस्कार मित्रूं, सब्सक्राइब कीजिए आपकी देनिक रासिफल चैनल को, जैसनी देव, दोस्तों स्वागत है आपकी देनिक रासिफल में आज का दैनिक राशिफल, राशिफल 1 जून 2024, 1 जून का राशिफल, मकर और कुम्भ राशी वालों की आर्थिक स्थिती मजबूत होगी, मिथुन राशी वालों की नौकरी के लिए रहेगा अच्छा दिन मकर और कुम राशी वालों की आर्थिक स्थिती मजबूत होगी, मिथुन राशी वालों की नौकरी के लिए रहेगा अच्छा दिन एक जून, शनिवार के ग्रेह नक्षत प्रीती योग बना रहे हैं इस कारण निवेश के लिहाज से मेश राशी वालों के लिए अच्छा दिन रहेगा व्रिश राशी के नौकरी पेशा लोगों को मन मुताबिक जिम्मेदारी मिल सकती है मिथुन राशी वालों को नौकरी में विशेश अधिकारों के साथ जिम्मेदारी भी मिल सकती है एक जून का पंचान्ग, शनिवार का पंचान्ग, शुब मुहूर्त और राहोकाल का समय राशिफल से पहले आज का पंचान्ग इस प्रकार है एक जून दो हजार चौबीस का दैनिक पंचांग, आज का पंचांग, एक जून दो हजार चौबीस को जेश्ट माह के कृष्ण पक्ष की नवमी तिथी है। इस तिथी पर उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र और प्रीती योग का सयोग रहेगा। चंद्रमा मीन राशी में मौजूद रहेंगे। करक राशी वालों के रुके कामों में तेजी आएगी। धनू राशी वालों के रुके कामों में तेजी आएगी और बिजनेस के अच्छे मौके भी मिलेंगे। मकर और कुम्भ राशी वालों की आर्थिक स्थिती मजबूत हो मुताबिक 12 राशियों के लिए कुछ ऐसा रहेगा दिन। वीडियो को देखें लाइक कमेंट और शेयर करें। कमेंट करके आप अपना सुझाव हमें जरूर लिखें। आपकी राशिफल के मुताबिक 12 राशियों का फल जरूर देखें। मेश राशिफल पॉजिटिव समय अनुकूल है, इसलिए कोशिश करते रहें और उपलब्धियां हासिल करें। निवेश के लिए भी समय उत्तम है। सामाजिक गतिविधियों के प्रती आपका निस्वार्थ योगदान समाज में आपको सम्मानित भी करेगा। नेगेटिव कभी कभी आपका अधिकार पूर आपका भ्रम ही हैं। व्यवसाय मारकेट में आपकी योग्यता वप्रतिभा के लोग कायल हो जाएंगे। बिजनेस में महत्वपूर्ण ओर्डर मिल सकते हैं। इंकम सोर्स दी में ही रहेंगे। धैर्य रखें। वर्तमान गतिविधियों का शुब परिनाम निकट भावि व्यक्तियों के स्वास्थे को लेकर लापर वही बिल्कुल ना बरतें। परेशानी उत्पन होने पर तुरंत एलाज करवाएं। भाग्यशाली रंगास्मानी, भाग्यशाली अंकचार, व्रिश राशी पॉजिटिव घर में संबंधियों की आवाजाही से खुश्नुमा म हॉल बनेगा। पारिवारिक गते विधियों में आपका योगदान रहेगा तथा व्यवस्था बनाने में भी आपके विशेश प्रयास होंगे। युवा वर्ग को अपने करिया से संबंधित कोई शुब समाचार मिल सकता है। नेगेटिव जल्दबाजी में कोई भी निर मशहरा करना समाधान देगा। व्यवसाई कारोबारी मामलों में बहुत आधिक सचेत रहने की जरूरत है क्योंकि इस समय किसी प्रकार का नुकसान होने की आशन का लग रही है। कर्मचारियों की किसी लापरवाही की वजह से कोई ओर भी कैंसिल हो सकता है। नौकरी पैसा लोगों को कोई मन मुताबिक कार्यभार मिलेगा। लव पारिवारिक वातावरन खुशनुमा रहेगा। किसी विपरीत लिंगी मित्र से मुलाकात पुरानी यादों को ताजा करेगी। स्वास्थय तनाव की वजह से बेचैनी और चककर आना जैसी तकलीफ रह सकती है। त बहतरीन समय का सदुपयोग करें। घर के किसी विवाह योग्य सदस्य के लिए उत्तम रिष्टा आने की संभावना है। विद्यार्थी वर्ग अपने पढ़ाई के प्रती पूरी तरह एका ग्रिचित रहेंगे। नेगेटिव भावुकता की बजाए प्रेक्टिकल पैर ना करें। वियर्थ के कारियों में समय बर्बाद ना करें। व्यवसाए व्यवसाए संबंधी छोटी मोटी गलतियां होगी परंतु उससे सीख लेकर आगे बढ़े। हालां कि अधिकतर काम बिना किसी बाधा के संपन भी हो जाएंगे। नौकरी पेशा लोगों को अ सर घर की व्यवस्था पर भी पड़ सकता है। स्वास्थ्य वर्तमान वातावरन और पॉल्यूशन से बचाव रखें। इसके लिए योगा, मेडिटेशन ध्यान आदी उचित समाधान है। भाग्यशाली रंगहरा, भाग्यशाली अनकाथ, करक राशी पॉजिटिव संपर के माध्यम से खास जानकारियां मिलेंगी, जोकी फायदेमंद साबित होगी। आर्थिक स्थिती और अधिक बहतर होगी। अपनों के बीच समय व्यतीत करने से आत्मिक खुशी मिलेगी। संतान के विदेश जाने संबंधी कार्यवाही भी शुरू हो जाएगी। नेगेट वरिष्ट सदस्यों का अनुभव तथा सहयोग आपको बहुत अधेक लाबदायक रहेगा। व्यवसाए व्यवसाएक रुके हुए काम गती पकरेंगे। कर्मचारियों का भी आपके प्रती पूर्ण सहयोग रहेगा। इंपोर्ट-ेक्सपोर्ट संबंधी कारोबार में व विशेश पाइदा होने वाला है। नौकरी पेशा व्यक्ति अपनी स्थानांतरन संबंधी कारियों के लिए उच्चादे कारियों से विचार विमर्ष करें। लव कुछ समय अपने पारिवारिक तथा व्यक्तिगत जीवन के लिए निकालना संबंधों में मधूर्ता युवाओं की दोस्ती प्रेम संबंधों में तबदील होगी। स्वास्थ्य स्वास्थ्य उत्तम रहेगा किसी भी प्रकार की चिंता ना करें। सिर्फ सयमित दिनचर्या रखें। समय व्यतीत होगा। नेगेटिव किसी की भी चिकनी चुपड़ी और लुभावनी बातों में ना आए। बनते कारियों में कुछ दिक्कते भी आ सकती हैं। हालांकि आप अपने विवेक द्वारा परिस्थितियों को समान्य कर लेंगे। विद्यार्थी वर्ध को पढ़ा से संबंधित सभी विशय को गंभीरता से लेने की आवश्यकता है। अभी ज्यादा निवेश करने से भी परहेज रखें। लव परिवार जनों के बीच आपसी सामन जस्य का कुछ अभाव रहेगा। उचित व्यवस्था बनाए रखने में आपका प्रयास जरूरी है। प भाग्यशाली रंग बादामी, भाग्यशाली अंकदो, कन्या राशी पॉजिटिव आज कोई खास काम पूरा करने में सफल होंगे। आपके व्यक्तित्व और व्यवहार कुशलता की समाज में तारीफ होगी। आपका सम्मान भी बढ़ेगा। विद्यार्थियों को अपन दिरिक्त व्यस्तता के चलते व्यक्तिगत कामों पर ध्यान नहीं दे पाएंगे। व्यवसाई कार्यक्षेत्र में नई गतिविधी शुरू करने से पहले स्टाफ और कर्मचारियों से भी जरूर सलाह लें। उनका आनुभव आपके लिए फायदे मंद रहेगा। ओफिस म अस्थ्य व्यायाम और योगा को अपनी दिन चर्या में नियमित रूप से शामिल करें। क्यूंकि सर्वाइकल वा कंधों में दर्ग जैसी शिकायत बढ़ सकती है। भाग्यशाली रंग सफेद, भाग्यशाली अंकनो, तुला राशी पॉजिटिव वित्तिय मामलों में च इकभाल संबंदी कारियों में उचित समय व्यतीत होगा। नेगेटिव अपना स्वभाव सकारात्मक बना कर रखें। कभी कभी कुछ पुरानी नकारात्मक बाते हावी होने से आपके मनोबल में आ जाती है। अपने स्वभाव पॉजिटिव बनाए रखे तथा वर्तमान परिस्थितियों में ही अपना ध्यान लगाएं। साथ ही नजदी की रिष्टेदारों से संबंध मधूर बना कर रखें। व्यवसाय वर्तमान गते विधियों पर ही ध्यान दें। ये समय नई योजनाओं को बनाने के लिए अभी अनुकूल नहीं है। इस समय फाइनेंस स समबंदी कोई भी निर्नए ना ले। कम्प्यूटर, मारकेटिंग आदी से जुड़े व्यवसाय में कुछ उपलब्धिया मिलेंगी। नौकरी पेशा लोगों को ओफिस की राजनीती का सामना करना पड़ सकता है। लव पारिवारे क्वातावरन में किसी प्रकार का आपका गुस्सा और चिर्चिरापन ही होगा। इसलिए अपने स्वभाव पर नियंत्रन रखें। स्वास्थ्य स्वास्थ्य ठीक रहेगा। चिंता ना करें। तथा अपना इम्यून सिस्टम मजबूत बना कर रखें। भाग्यशाली रंग आस्मानी, भाग्यशाली व्रिश्चिक राशी पॉजिटिव बहतरीन परिस्थितियां बन रही है। किसी भी असमंजस की स्थिती में अपने प्रिय मित्र से सलाह लेना उचित रहेगा। रोजमर्रा की दिनचर्या में कुछ परिवर्तन लाएं, इससे ताजगी और उर्जा बनी रहेगी। किसी व वल्दी हासिल करने की कामना में किसी भी गैर कानूनी कार्या को अपने हाथ में ना लें। वर्तमान स्थिती पर ही ध्यान दें। व्यवसाए बिजनेस के कामों में बहुत सोच समझ कर फैसले लें। योजना बनाकर काम करने पर निश्चिती अच्छे नतीजे मिलेंगे। ओफिस से संबंधित अपने महित्वपून पेपर और फाइलों को कम्पलीट रखें। लवपती पत्नी एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करें। इससे आपसी संबंधों में मधूर्टा बनी रहेगी। प्रेम संबंधों में भी नजदी किया रहेगी। स्वास्थय अस प्रॉपर्टी खरीदी बिक्री की योजना बन रही है तो आज उस पर कोई महित्वपून वार्तालाप भी हो सकता है। आपका भावुकता की बजाए प्रेक्टिकल सोच रखना आपके लिए फाइदेमन साबित होगा। कहीं फंसा हुआ पैसा आज मिल सकता है। नेगेट की संभावना है। बहतर होगा कि अपने व्यक्तिगत कारियों में ही खुद को व्यस्त रखें। व्यवसाए इस समय व्यवसाए से संबंधित बहतरीन मौके मिलने वाले हैं। रुके हुए कारियों में गती आएगी तथा चीजे व्यवस्तित होना शुरू हो जाएंगी। सही समय पर सही फैसला लेना जरूरी है। ओफिशियल यात्रा करने से पहले उसकी लाभ हानी पर जरूर विचार करें। लव घर का वातावरन सुखद बनाए रखने में पती पतनी का आपसी सहयोग होना बहुत जरूरी है। युवा वर्ग प्रेम संबंधों में मर्यादा और गरिमा बनाए रखें। स्वास्थय घर में कुछ ना कुछ स्वास्थय संबंधी समस्याई चलती रहेंगी। व्यवस्थित माहौल रखें तथा तुरंथी इलाज लेने की भी जरूरत है। भाग्यशाली रंगलाल, भाग्यशाली अंगतीन, मकर राशी पॉजिटिव दोपहर बाद परिस्थितियां बहुत ही अनुकूल बनेगी। किसी संपर्क द्वारा महत्वपूर्ण समाचार प्राप्त होगा। जो कि आपके भाविश्य के लिए बहुत ही लाबदायक साबित होगा। रुकी हुई पीमेंट साधी मिल जाने से आर्थिक स्थिती भी का काम ले। किसी के साथ भी गलत फेहमी के कारण रिष्टों में कटुता ना आने दे। बच्चों को अपनी पढ़ाई पर ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। व्यवसाय प्रभावशाली व्यवसायक लोगों से आपके संपर्क बनेंगे। जिससे आपको बड़े ओड़ भी मिलेंगे। काम को समय पर पूरा करना आपकी काबिलियत पर निर्भर करता है। सरकारी सेवारत व्यक्तियों पर भी कोई महत्व पूर्ण जिम्मेदारी आ सकती है। लव दामपत्य जीवन सोहर्द पूर्ण रहेगा। परंतु प्रेम संबंधों में कुछ गलत फेहमि उपज रखती है। एक दूसरे पर विश्वास बनाकर रखना आती आवश्यक है। स्वास्थ्य ब्लड प्रेश तथा डाइबिटीज संबंधी जांच अवश्य करवाएं। योग और व्यायाम को भी अपनी दिन्चर्या में शामिल करें। भाग्य शाली रंगलाल, भाग योग शाली अंग पांच, कुम्ग राशी पॉजिटिव आज कई तरह की गते विधियों में आप व्यस्त रहेंगे। घर में संबंधियों के आगमन से महमान नवाजी में समय व्यतीत होगा। तथा विशेश मुद्दे पर सकारात्मक विचार विमर्ष भी रहेगा। आर वाहन चलाते समय भी अत्यधिक सावधानी रखने की जरूरत है। संबंधियों के साथ अन्बन अथ्वा मनमुटाव की स्थिती न उत्पन होने दे। व्यवसाए व्यवसाएक गते विधियों में ज्यादा से ज्यादा समय देने की जरूरत है। राजनेतिक और तर संबंध परेशानी का कारण बन सकते हैं। बहतर होगा कि इन से दूर ही रहें। और घर परिवार में ही अपनी खुशियां बनाए रखें। स्वास्थय काम की अधिकता की वजह से थकान और तनाव रहेगा। उचित आराम और खानपान पर भी ध्यान देना जरूरी है। भाग्यशाली रंग सफेद, भाग्यशाली अंक्छे, मीन राशी पॉजिटिव कुछ विशिष्ट लोगों के संपर्क में आने से आपकी विच शेली में आश्चर्य जनक परिवर्तन आएगा। आपका व्यक्तित्व और सकारात्मक सोच दूसरों पर उचित छाप छोड़ेंगे। आर्थिक स्थिती बहतर होगी और मनोरंजक प्रोग्राम बनेंगे। नेगेटिव पारिवारिक छोटी मोटी नकारात्मक बातों को त लवसाय व्यवसाय संबंदी प्रत्येक गतिविदी पर पैनी नजर रखें। कर्मचारियों के बीच कुछ मनमुटाव हो सकता है। साजेदारी के व्यवसाय में पारदर्शिता बना कर रखें। गलत फेहमी ना आने दें। अधिक पैसा अपने व्यवसाय पर ना लगाए अभी परिस्तितिया अनुकूल नहीं है। लव पती पत्मी एक दूसरे के प्रती सम्मान की भावना रखें। प्रेम संबंधों में भी समय नश्ट ना करें। स्वास्थ्य वहन सावधानी पूरवक चलाएं। किसी भी तरह का जोखिम लेना आपको खत्रे में डाल सकता है बहतर होगा कि आज दिन घर पर ही व्यतीत करें। के लिए आपकी राशिफल चैनल को सब्सक्राइब करें। तथा अपनी किसी भी विज्यापन के लिए हमारे चैनल से संपर्क करें। आपका दिन शुभ हो अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। धन्यवाद। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो के लिए धन्यवाद अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।